Hello Guys, तो कैसे गाइसा भी लोग, जैसे कि आप जानते हैं मैं आप रहा हूँ जिंदल, तो आज मैं आपके लिए लाया हूँ, How to find location of any element in a periodic table, हम किसी भी element की location कैसे find कर सकते हैं, हमारे periodic table में, modern वारे periodic table में, हम अपने element की location कैसे find कर सकते हैं, किसी भी element की, आजम वो सिखेंगे, here, how to find, location, for family element, तो जैसे कि आप जानते हैं, एक element को find करने के लिए हमारे पास, तीन ची जानी की हैं, तागियां तो उसकी location पता चल सकें, ठीक है ना, periodic table में, हमारे पास, तीन ची जानी की हैं, तहां जो हमें, इसी भी element की, exact location पता चल सकें, here is the exact, बिल्कुल accurate position पता चल सकें, तो वह मारे पास थी, एका मारे पास, block, period, head, group, ठीक है दोस्तों, आप जानती होंगे, कि जो group होता है, वह ऐसे जलता है, और जो period होता है, वह ऐसे जलता है, exact location, accurate position पता है, तो यह पीलना, टाइम पर काल, यह चार्ज करते हैं, यह हम कैसे पास कर सकते हैं, तो पहले पास गरेंगे, how to find block of any element, यह गाइस, block, देखो guys, अगर, हमारा जो, element है, अगर हम जब उसकी electronic configuration करेंगे, electronic configuration करेंगे, तब, जो उसका last electron है, last electron, अगर s-subshell में जाता है, last electron, अगर s-subshell में जाता है, तो वह कौनसा block होगा, s-block, अगर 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 if last electron, बोगई तो s-subshell, तो कौनसा block होगा, s-block, अगर नाजी लोक, P सचल भेप लेक्ट अटा है जो का P फिरस हίο? ठीक नहीं, आजी की लईंडील भी स्पध्यों में भालत फिरसलिक्टर्र्ण करा हुआ है लोगस। और गास दीक़ भी सियमे हां में imper अफस। If last electron goes into D-subption, तो D-blog Last electron D-subption गयाद है हमारे पास ठीक है? अब बात करते हैं हम अपने चोथे ब्लोक के बारे में, जो हमारे पास F-blog लिवाद आप जानती है कि F-blog में जिर्व दो जीजा आती है, यह होती है, Lenthenoids एक होती है हमारे पास Ectinoids ठीक है? जो Lenthenoids होती है ना, वहाँ रपस आते हैं, टॉमिक नंबर 58 से देखर 71 वाले, और Ectinoids आते हैं हमारे पास, 89 से लेकर 103 वाले ठीक है? इसकों बोल से Lenthenoids, इसकों बोल के एक्टिन होती है, यह आते हैं F-blog अगर कोई भी Lentron या फिर ELEMENT, इसकों नंबर के बीच में आता है अब हम बात करेंगे, how to find period, कि कि हम किसी भी आलिमेट का period कैसे find कर सकते हैं? इस period हम कैसे find करेंगे देखो, अगर तो लगाश ELECTRON, S-subshell में जा रहा है देखे न, S-subshell में जा रहा है, और कितने में जा रहा है वह ही उसका failure जासे लगाश ELECTRON है, जो S का हो जा रहा है 1-S में, या 2-S में, तो हो जाएगा 1-2, जिसमें जा रहा है वो जाएगा, इसका failure, अगर S-Block में जा रहा हुआ, ठीक है? और इसके बाद, अगर P में जा रहा होगा, P-Block में, P-Block में जा रहा है, जितने में जा रहा है, जैसे 4-P, 6-P, 4-P में आखरी किया है, ठीक है, तो हो जाएगा, 4-P, अगर यहां होगा है, यहां होगा 6-P, ठीक है, ऐसे करके हम, अपने P-Block में फाइड करने, ठीक है? अब बाद आती है, मारे D-Block, Elements और F-Block Elements, जा जमारे D-Block Elements होंगे, D-Block, इसमें कोई भी दिक्क्यत वाली बात नहीं है, इसमें तोट जा डिफरेंट है, यहीं मुश्पिल नहीं है, ठीक है, जैसे कोई Element गया, 3-D में, एक्जाम्पल लें, कोई Element गया, पर लोग तो जाएका D, ठीक उसका पीडिन नंबर क्या होगा, जितने में भी किया है, उसमें एक एड़ कर दो, अगर 3-D पर जाएका पीडिन नंबर 4, अगर 5-D में किया है, पीडिन नंबर 6, ठीक है, बस हम ऐसी बाद कर सकते है, D-Block Elements का पेरियर आप हमारे पास बात आती है एक लोग अलिमेंट्स की वारे में अगर्स एक लोग में आपको पता ही है एक तो आपने लेंटिनोइट्स और आपने एक अक्टिनोइट्स अबस यह जाद अख्लो हो जो रैंपनोइट्स आपने यह याद रख रख़़गे आपनी ठीक है इस इपास आगया एक कैसे रोग कर सकते हैं कि सीवी आलिमेट का पीरिएड अब हम बात करेंगे हम कैसे कए लियएक का कु selfies क्नलत gefथ है ठीक है दोबस्तों हुआ है हम कैसे रही थे augких आजए का एक नर् Bible которые इस ग्रूप निकालना बहुत हीजी है, अगर अलिमेंट थाल्यू, उसके अलेक्ट्रोणी कन्फिक्रेशन में, जो इलेक्ट्रोर हो रहे हैं, वंचग करेंगे, करेंट वाटर, टोiend में कहा गए है तो पर फिर गूप लाहेगा गुरुप नमबर फिर टो मेरे गूप नमबर Two ठीखेhen बस हम ऐसे बाट कर सकते हैं ग्रूप नमपर in case of as-blog elements अब हम बात करेंगे कि हमारे p-blog elements के बाएगे प्लोप अगर कोई भी element p-blog में लाई कर रहा है और हमें उसका ग्रूप नमपर निकालना है तो हम कैसे निकालेंगे किसी बी element की हम electronic optimization करनेंगे पहले और आखरी electron जो p में जारा होगा उसको देखेंगे अगर वो जा रहा होगा jar में you right suppose अ हो 4 by में जारा है तो पी में जारा है 3 भी में जारँ ह। हम कैसे करेंगे जो यह आगा बाद अनप्राया निसमें 12 ऐपार चार बारा प्रस दो, बारा प्रस तीर, सोला, दोर ने, बंदर, यह आ जाएंगे हमारे पास PCB element का group number, ऐसे हम कर सकते हैं PCB element का group number जो P block में लाई कर रहा है, और अब हम बात किनेंगे कि हम कैसे वाइंड कर सकते हैं group number, और उम्जा elements का, जो की मार पास deep block elements में लाई रहे हैं, deep block, गास बहुत ही simple है, स्पोस करो किसी भी element की, जो electronic integration आप वार पास आई, एंड में 4S2, 4S2 और 5P, 6, तो स्पोस करों ऐसा कुछ आया मारे पास, ठीक है, अब इसको हम D add करेंगे, 4S2, 3D, 10 और हमारे पास, 4S2, 3D, 10, तो अब हम कैसे बंड करेंगे इसका, group number, वो देखेंगे, हम कैसे बंड करेंगे, number, जो S के आगे है, और number, जो D के आगे है, add करेंगे, इंके जो powering को add करेंगे, 12th group में आजगा यह, ठीक है, अब हम बात करेंगे, हमारे एप ब्लोग के बारे में, आप ब्लोग, तो कैसे एप ब्लोग बहुत ही सिंपल है, आप ब्लोग में आपको पता ही क्या है कि, Lactinoid आते हैं और हमारे पास आते हैं Actinoid, दुड़ो ग्रुप नबर आ हमारे पास, जो लोग है की इस ग्रुप में लाए करते हैं, और इसे पीड कर सकते हैं, यह ब्लोग का element कोई भी उसका group, तो आपकास कीसी भी element की location लोकेशन कर सकते हैं, आज के लिए इतना ही अमारी वडिओ में और हमारे चानल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को आगर से अगर से शेयर कीजिए और इस वीडियों को लाइक कीजिए यह हैं…. कि परंदे है रिए। है